दोस्तों, आज की रेसिपी में हम बनाएँगे gulgula. दोस्तों, gulgula बनाने के लिए हमारे पास यहाँ पे एक बड़ा कटोरी आटा है, गेहूँ का आटा है ये। उसके बाद दोस्तों, इसमें डालने के लिए हमारे पास यहाँ पे एक बड़ी कटोरी चीनी है, ये पतला वाला चीनी है दोस्तों, इसमें हम डाल देंगे। इसको अच्छे से मिलाएँगे। दोस्तों, अगर अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल की घंटी को बजाना ना भूलिएगा। थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे दोस्तों इसमें हम। तो दोस्तों ये देखिए, हमें इस तरह का इसका पेस्ट चाहिए। आप देख सकते हो जैसे कि हम पकौड़ी बनाते हैं वैसा ही इसका पेस्ट हमें चाहिए। तो दोस्तों उसके बाद इसको हम ढक देंगे और ढक करके आधा घंटा के लिए हम इसको छोड़ देंगे फूलने के लिए। आधा घंटा हो गया दोस्तों, अब हम खोलेंगे तो ये देखिए, आप देख सकते हो ये कितने अच्छे से फूल गया है। इसको एक बार हम इस तरह से डुला देंगे। उसके बाद दोस्तों अब हम चलते हैं कढ़ाई की तरफ। कढ़ाई में हम डालेंगे रिफाइंड तेल। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद दोस्तों इसमें हम gulgula डालेंगे। गैस की आंच मीडियम कर देंगे दोस्तों, नहीं तो क्या है gulgula ऊपर से जल जाएगा और अंदर तक अच्छे से पकेगा नहीं। दोस्तों अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए और ये रेसिपी अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। दोस्तों इस तरह से हम इसको पलट देंगे। दोस्तों प्लीज़ यहाँ पे आप इस बात का ज़रूर ध्यान देना कि आप गैस की आंच बिल्कुल हाई मतलब तेज़ मत करना, नहीं तो gulgula बिल्कुल टेस्टी लगने वाला नहीं है। उसके बाद दोस्तों हमें इस तरह का पूरा अच्छे से फ्राई चाहिए, जैसे कि आप देख सकते हो ये अच्छे से फ्राई हो गया है। इसको हम कढ़ाई से बाहर करेंगे तो थोड़ी देर कढ़ाई में रोक के रखेंगे, तेल अच्छे से गर जाए। अब इसको हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो ये रहा दोस्तों, मैं इसको सर्व कर दी हूँ। आप बनाइए, खाइए, कमेंट में बताइए कि रेसिपी कैसी लगी।